geography से संबंधित 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर वन है यहाँ पर, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी झुकी है? तो आंसर हो जाएगा तेईस पॉइंट तीस डिग्री यहाँ पर झुकी हुई है। अगला क्वेश्चन नंबर टू है, सौरमंडल का एकमात्र ग्रह जिस पर जीवन संभव है तो आंसर हो जाएगा पृथ्वी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, सौरमंडल के बड़े ग्रहों में पृथ्वी का स्थान कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा पांचवा। क्वेश्चन नंबर फोर है, पृथ्वी का विषुवतीय व्यास कितना है? तो आंसर हो जाएगा बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर। और इसी तरह इसका ध्रुवीय व्यास बारह हजार सात सौ चौदह किलोमीटर का झुका है। अगला क्वेश्चन नंबर फाइव है, पृथ्वी अपने अक्ष पर किस दिशा में घूमती है? तो इसका आंसर हो जाएगा पश्चिम से पूर्व की ओर। क्वेश्चन नंबर छः है, पृथ्वी अपनी धुरी का चक्कर किस रफ्तार से और कितने समय में पूरा करती है? तो आंसर हो जाएगा 1610 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, जो कि साढ़े तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड में पूरा करती है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, पृथ्वी की किस गति से दिन और रात होते हैं? तो आंसर हो जाएगा घूर्णन गति से। क्वेश्चन नंबर एट है, पृथ्वी की किस गति से साल बनते हैं? तो आंसर हो जाएगा परिक्रमण से। क्वेश्चन नंबर नाइन है, सूर्य की परिक्रमा करने में पृथ्वी को कितना समय लगता है? तो आंसर हो जाएगा तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड, यानी तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे। अगला क्वेश्चन नंबर टेन है, पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा करने में लगे वक्त को क्या कहते हैं? तो आंसर हो जाएगा सौर वर्ष कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, प्रत्येक सौर वर्ष या कैलेंडर वर्ष में कितना बढ़ जाता है? तो आंसर हो जाएगा छह घंटे बढ़ जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, आकार और बनावट की दृष्टि से पृथ्वी किस ग्रह के समान है? तो आंसर हो जाएगा शुक्र ग्रह के समान है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह है, पृथ्वी को नीला ग्रह किस कारण से कहा जाता है? तो आंसर हो जाएगा पानी की उपस्थिति के कारण इसे नीला ग्रह कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, सूर्य के बाद पृथ्वी का सबसे निकटतम का तारा कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा चंद्रमा है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, चंद्रमा की सतह पर उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाला विज्ञान क्या कहलाता है? तो आंसर हो जाएगा सेलेनोलॉजी कहलाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, चंद्रमा पर धूल के मैदान को क्या कहते हैं? तो आंसर हो जाएगा शांति सागर कहते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है, जीवाश्म ग्रह किसे कहा जाता है? तो आंसर हो जाएगा चंद्रमा को। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, चंद्रमा किसकी रोशनी से चमकता है? तो आंसर हो जाएगा सूर्य की रोशनी से चमकता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, समुद्र में उठने वाले ज्वार भाटे की क्या वजह है? तो आंसर हो जाएगा अपेक्षित सौर एवं चंद्रमा की शक्तियों का अनुपात ग्यारह अनुपात पाँच होता है, इस वजह से।